मदद करेंगे जी भाई मैं एक नमबर एक से अगर कोई सवाल होतो करें मेरा नाम है त्रीविक रमदास पालक है मैं नोकरी करता हूँ यहाँ पर एक हाड़वेर और प्लावड के दुकान में मैं आपका भूत बार प्रवचन टिवी पर देख चुका हूँ बहुत आनन्द भी आता है अक्सर आपका जो प्रवचन रहता है जो हिंदू का जो आता है आप वेदों से देते हैं यानि जो भी वेदों से कंपाइंजन करते हैं लेकिन हमारे जो वेद है वो आकसर जो है वो सोर गए यानि जन्नब तक जादा करके ये करते है लेकिन उसके आगए अगर हिंदु में अगर हम लोग जाएंगे अगर सही में हिंदु भी नहीं बोलते हैं हम सानातन धर्म कहते हैं जैसे आपने अभी व्यक्षा किया था नदी के पारक के हिंदु उसको कहे जाता है तो हम तो सानातन धर्म से है तो सानातन धर्म में हमारा जो आता है तो भगवत गीता जैसे आपके अंदर जो ये है जैसे बाइबल का अपनी इसलम का ये है कुरान है तो इसी तरह हमारा भगवत गीता है और जो भगवान के बारे में जानना है यानि अल्ला के बारे में जानना है तो अगर हमारा है तो भागवतम है तो भागवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ अगर ये है वेद तो हमको सुर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भागवतम है वो अल्ला तक जाने के पोच्छ तक है यहने अल्ला को हम सामने सामने देखके उनकी सेवा करने के लिए है तो जो अभी आपने जो भी साव बोले थे जो अब दियाता अभी कर रहे थे आवरत के बारे में, माताजी लोगों के बारे में, तो हमारे भगवत गीता में भी लिखा है कि आवरत को भगाता है तो उसको मार दीजिए, ऐसा नहीं है कि आपके इसमें सब में एक ही जैसा है, और आपका प्रोवचन मुझे बहुत बहु प्रशन होते हैं खुसुसान जब मैं हिंदु धन्म के बारे में कहता हूं और वो कहते हैं सनातन धर्म को मानते हैं और सनातन धर्म में भी आपको शायद यह पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेद है भगवत गीता सनातन धर्म अगर आप पढ़ेंगे आरिय समाज आप आरिय समाजिए सनातन धर्म में भां से किसा में अपको इसकॉन बिलको इसकॉन हरे रामा भरे कृष्ने अप कौन ठीके तकाउन का तसकरा करता हूँ मैं गया था एक बार कलकता में और कलकता में तक्रीज थी मेरी उस वक बारिश आती है बारिश तो हो गई लेकिन मेरे साथ आने वालते इस कौन के हेड कलकता के हम लोग दोनों जाते हैं एक वैन में वैनिटी वैन मतलब जो बड़े मैधान में यहां तो माशाला मैधान के बाजों में काफी बिल्डिंग है तो बड़े मैधान में प्रोग्राम होता है तो कोई green room नहीं होता है तो क्या करता है मैं लेक आते बस इसमें make-up room या आराम करने के लिए condition होता है तो मैस कौन के head के साथ में बेटा था तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे अवल है भगवत गीता मैंने बहुता ठीक है और कहें का वेद भी ठीक है तो मैंने पूछा ये भगवत गीता हिंदू धरब में दो किसम की किताब है एक है शूती एक है स्मृती शूती मतलब जो भगवान की भीजीवी किताब वेद और उपनिशत उसने का बिल्कुल सही स्मृती किसे कहते तो उसने कहले लगा स्मृती कहते वो जो आदमी की लिखिवी किताब है मिसाल के तोर पे मनू स्मृती तो मैंने पूछा ये रामायनों महाबरत क्या है तो उसने कहा ये है स्मृती बेशक बिल्कुल सही जवाब था मैं भी ताले बेल मूँ तो मैंने पूचा बिल्कुल सही कहते है उपर आती है शृती, वेदा और उपनिशद स्मृती मतलब दूसरी किताबे मनुस्मिती, इतिहास मैंने पूचा यह माबारत क्या इतिहास है तो मैंने उसे पूचा गुरु जी यह बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा है माबारत का अट्रा चैप्टर का सही है अरे बिल्कुल सही है, आप होते इल्म लगते हैं मेला बेशा तो जब भगवत गीता माबारत का हिस्सा है तो माबारत स्मृती है के शुदी है स्मृती है बोला तो स्मृती उपड़ कहले नीचे तो बहूंने हाँ आपके पास दिल्म है नहीं इसलिया आप जानते हैं हम लोग को कहते है भगवत गीता चाह उचे है लेकिन हम सही कहते है ये भगवत गीता वेद का निचोड है निचोड़े लिकिन वेद उपर है खुदा की किताब है भगवत गीता इनसान की लिखी है किसके दर ये? स्कॉलर्स किताब के इसकॉन के गुरू भी कहेंगे हो लेकिन आप आम आदमी है आप शायद ये पेचिदा चीदे को जानते नहीं हम तालिब इल्म है मैं स्कॉलर्ण नहीं हूँ तालिब इल्मू तकाइबल मजहिब का इस्लाम एन कमपाइटिव लिजिन का तो बोले बेच चकाब बिल्कुल सही कहते है तो मैं कहूँगा अगर वेद और भगवत गीता में टक्रा होए किसकी बात मानेंगे तो बोले आम तोर पर तो हम कहते है भगवत गीता उपर है लेकिन आप सही कहते है क्या आपका दिल में तो मैं डबल स्टेंडर्ड क्यों जिसके बाद दिल में बदल जाता है क्या तू प्लस तू फो ही रहता है चाहिए वो सेकेंड स्टेंडर्ड में या टेंडर्ड में तू प्लस तू वो ही रहेगा फोर बदलेगा नहीं तो मैं यह कहता हूँ गुरू जी से आपके संग से कि आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदूों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर्ब में सिर्फ ब्रहम्मन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते वेच्वियाद शूद्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद अमीर या गरीब, राजा या फकीर पुरान बढ़ता है नमास के लिए जब उस इश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते हैं चाया वो फकीर या अमीर या गरीब फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे से कंदे मिलाके खड़ा होता है और आप याँ जीखेंगे और मैं अल्हम्दलिल्ला कई बार साओधिय रहा गया हूँ और किंग अब्दुल्ला की दावत पे भी गया हूँ माशालला उनकी सेक्यूरिडी रहती है तो सेक्यूरिडी हड़ जाती है आप साथ में तो साथ में अल्हम्दलिल्ला राजा या फखीर अमीर या गरीब काला या सफेद यक्सा है तो मैं यह कहना चाहता हूँ अब बिल्कु सही कह रहे थे कि वेद स्वर्ग की बात करता है लिकिन खुदा की बात भी करता है भगवद गीता में भी स्वर्ग की बात लिखा है खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवद गीता सही है बराबर यह नहीं कही रहूँ कि वेदों में नहीं कहा है वेदों में बहुत आकरे आकरी में आता है लेकिन जो भगवत गीता जो है वो डाइरेक्ट घञा रहा है यानि आल्ला ने कहा हुआ है तो इसके लिए अरबी वेदllow पश्रकुत में है वो सपड़ नहीं सकते है लेकिन जो भगवत गीता है बहुत सारी इसमें ट्रांसलेशन हो गए लिए और जो भगवद गीता है बहुत सारे आदमी ने यानि लिखी हुए गरवन 200-300 लोगों ने लिखी है आपने अपने इसाब से बिल्कुल सही कहा लिकिन इस कौन का जो गीता है भगवद गीता वो गुरु परमपरा में है वो भ परमपरा में आगर गया तो कृष्ण तक गया जानि जिसने जो कहा है ओए जीटी जे इसके लिए उसका लिखा हुए जीटी भगवद गीता आपके स्वामी प्रभु पधा बराबर येस प्रभु पधा इंसानी थे ना इंसानी थे ना मैं किदर ना बोल रहा हूं यह हमार जिसने भी जिगर मज़ाएप की किताब है जैसे वक जाने लगे बदलते के आप बल्कुल सही के तिनसो किताब है बाईबल सिकडों किताम हमारे आईर एफ ने audio क Subaru कोई भी कुरान लो इंडिया में अमेरिका में, यूके में, इंदुस्तान में, पुना में, हूब हो वही है एक लख की बात दूर रही आ की मातरा, ई की मातरा जबर जेर वो भी फरक नहीं है फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है ओरिजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने लेकिन आज जब हम पढ़ते हैं माशाला तो मैं यह कहना चाहता हूँ जितनी किताबे पहले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते है भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वो असली फल से वंटडिक करे तो फल और एहमें मैं बिल्कुल मानता सवामी पुख पता मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेत का निचोड़े और वो कहते हैं मैं भी पढ़ चुका हूँ आपकी भगवत गीता आइज दिटिज पढ़ चुका हूँ उसमें ही लिखा उसका ही टांसलेशन था भगवत गीता आज़लेस नम्बर सांथ श्लोका नमबर बीस में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं के पीछे भागता है आपकी भगवत गिता में लिखा है और उसका प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेद है वो गाई है बोश से गाई है और क्रिशन क्या है दूद निकालने स्वारा इंसान और दूद क्या है भगवत गिता है सभी कह रहा हूं कि ने प्रिफेस में लिखे लिए कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांसलेशन पसंद है अक्सर हमारे हमाँ भी माशाहला पचास से ज्यादा भगवत गिता है मैं लेकिन स्वाम लेकिन निचोड मतलब ने कि असल फल को गाई को छोड़ देंगे गाई चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाई रहेंगी तो दूद मिलते रहेंगा ना दूद को लेंगे गाई को मार देंगे दूद आपके खतम हो जाएगा भाई गाई को जिंदा रखो रोज दूद लो बराबर के ने दूद्रे बच्चे पैदा करेंगी गाये लेकिन तो गाये को मत छोड़िए इससे हमें पता लगता है उसमें लिखा हुआ है आपके वेद में लिखा हुआ है कि और एक पैगंबर आने वाला है आपकी भगवत गिता में लिखा है चैप्टर नमर च सही मानी आपको मिलेंगा वेश से उसमें पता चलते हैं जिसम कहते हैं पैगंबर आखरी पैगंबर आखरी आउतार कौन है कलकी आउतार अगर आप वेद में मानते आपको आखरी आउतार कलकी आउतार में मानना ही पढ़ेंगा फिर ही आप कह सकते हैं असल भक्तू बगव कि आतार की मा के नाम क्या है सुमति की मानी अमन अर्भी में कहते है कैंसंद्संदाथ शालम के वालदा का नाम तामे उसमें लिखा है कमें अग्रजिय अब्र अभी हवाला विदे रहा हुआ है टाम मिल मुअदा, अरीभी में तरजमा करेंगा अधुल्ला, मkräमत स lawyers मांदा अभ्धुला, उसमें लिखा है, वो इसी जगाह मैं पैदा होंगे जो अमन की जगाह है, हम मांते हैं मक्का है अमन की जगाह है, उस मैं लिखा है कि वो बारवी तारीक माधव के दिन पे पैदा होगी वो बारवी रब्वी अवर में हुम्मस अलाव सल्म पैदा है आगे आप पढ़ेंगे वेज में लिखा है कि उसके चार करीब दोस्त थे जिसका मैं जिकर क्या हूँ चार करीब दोत मुम्म्मद स.A.W. के थे जो हज़रत अबुबकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, मैं लाभी फिल्युद्धे मौल, आला ताला की रहमा सब पे हो, किसके बार में दिकर करें, उनको सबसे पहली जो वही आएंगी, वह आएंगी एक गार के अं मिंदु धर में, वक्त नहीं है, तो ये पुछना चाता हूँ, आप मानते हैं कैसके अउतार में, आप मानते हैं मौम्मद स.A.W. आखरी पैगंबर है, मैं तो कुरान तीन बार पड़ा हूँ साब, मैं तो मानता हूँ कुरान को, वह बात नहीं हैं, मानना सिर्फ जरूरी मैं अमल करना ज़रूरी है, मैं कहूंगा मैं खुदा को मानता हूँ, खुदा की बात पर अमल ना करता हूँ, तो बेकार है, मैं कहता हूँ, मैं मेरे वालिद से बहुत मौबत करता हूँ, वालिद की बेज़ती करता हूँ, वालिद की बात में मानता हूँ, वालिद से बतम करना चाहिए तो मैं अपने से आमल करता हूं एक ही ये करके दो इस नहीं बलाव वो नहीं बोल रहा कि पलिए कोughters रेलिए को अलग है मेरे लिए कोछ अलग है मैं जानता हूं सनातन धर्म में एक खुदा को मानते है वो मानते खुदा की पतिमाने अख्स नहीं है बराबर ही मानते लेकिन मैं यह जानना चाहता हूँ आप कल की आउतार में मैं आप मेरे सवार को गुमाँ मत मैं जानता हूँ मैं यह जानता हूँ सनातर धर्म के बारे में जानता हूँ पहले स्टेज में आप पास कर चुके एक खुदा में मानते हैं बिल्कुल सही मैं ये बात जानना चाहता हूं कि उस खुदा के आउतार पैगंबर आखरी पैगंबर में आप मानते हैं क्या नहीं महम्मद पैगंबर को आप मानते हैं कि वो आखरी पैगंबर थे क्या नहीं मानते हैं बिल्कुल सहे लेकिन ये कहना कि सबमजभ यक्सा है हूबlooking ये सईने यक्सानियत है इसलिए मैंने का यक्सानियत पे अमल करो आप बोलेंगे मैं सब हिंदू चीज़ पे अमल करूँगा कई हिंदू जाते बुद्परस्ती करने के लिए आपने करते अच्छी बात है अलहम्दलिल्ला इसलिए मैं आपको कॉंग्राइजिनेट करता हूँ मैं कांग्राइजिनेट करता हूँ क्योंके सनात अधर्म बुद्परस्ती नहीं करता है अलहम्दलिल्ला सुम्मा अलहम्दलिल्ला आप आदे इंत्यान में सफलता पा गए अभी ये पुछता हूँ मैं जिस आपने का आप अगर मुम्मदल्ला सुम्म को आखरी पेगंबर मानते है तो उसके पेगाम पे अमल करना जरूरी है सिर्फ पेगाम को पढ़ना जरूरी ने पेगाम पे अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूं मानता हूं नेकि अमल ने करते तो कोई फाइदा ने तो ये होता है कि अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पैगांब में पुरान शरीफ और आखरी पैगंबर मुहम्म्मद संब्लाओं स्लम्म में मानना जरूरी है पिर ही आप सही तरीके ते मदभ को पैचान सकेंगे नाइए तेंकियो तुझ बोलने का आपको मुझे यह कहने तो आभी आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए तो मैं मुवमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं मुवमिन का क्या रहता है मुवमिन का क्या रहता है जो कैसा रहता है मैं इतना याद में जितना रखा हूं मैं जो भी यादे बोल दीजिए नो प्राबलम जो कमिया में पूरी कर लूँगा नहीं नहीं जान दीजिए आप दूसरे को भी कोश्चन पूछना है मैं आपको परस्नल मिलता हूँ बाद में पीछे बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद इंशालला ठीक है आडे कृष्णा कि तरफ से कोई अगर सवाल हो तो घर मुस्लिम बहनों को तरजी दी जाए उनको पहले मुका दिया जाए मैं आपको पूद्सक्त बाद जाए लगे सब्सक्ति नग्डर टूस्ट जाए दो को प्लाए वा जाए ऑर मगे एंवा तो चुटिखा वाह एंट्सक्ति दाख पूश्ट है मैं आपको भी अबल्सक्ति अड़े